जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं वुमेन्स बिग बैश लीग के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर टेन होने वाला है जो कि Adelaide Striker versus Hobart Hurricanes के बीच में खेला जाएगा। तो मैं इसी मैच की आज दोस्तों पांच टीम की कॉम्बिनेशन आपको इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप इस मैच में हेड टू हेड, एसएल और जीएल कोई भी फैंटेसी ऐपों में जीत सकते हैं। तो दोस्तों पूरे वीडियो में बने रहेंगे अगर जीतना चाहते हैं तो। आपको पाँच टीम जो मिलेगी उसमें से एक टीम आपको हेड टू हेड की मिल जाएगी, एक टीम आपको एसएल की मिल जाएगी और तीन टीम आपको जीएल की मिल जाएगी। तो कुल मिलाकर आपको पांच टीम मिलेगी। और वीडियो के अंत में दोस्तों मैच विनर भी मैं बताऊंगा कि इस मैच को कौन जीत सकते हैं। तो दोस्तों पूरे वीडियो में बने रहेंगे, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी और 100% विनिंग करवा के आपको ज़रूर देगी। और साथ ही साथ दोस्तों अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करिएगा। इस चैनल में आपको 100% Winning Team मिलती है, कोई भी लीग टी टेन से लेकर टी ट्वेंटी से लेकर दोस्तों बिग बैश से लेकर वर्ल्ड कप। तो दोस्तों अगर जीतना चाहते हैं तो हमको फॉलो करिए टेलीग्राम ग्रुप में, इंस्टाग्राम ग्रुप में, ताकि दोस्तों आप हमसे जुड़े रहें और फर्दर अपडेट आप सबके पास मिलते रहे और आप ईजिली विन करते रहें फैंटेसी ऐपों में। तो दोस्तों हमारी टीम बहुत ही तगड़ी रहती है, वो आपको कुछ हमसे जुड़ने के बाद पता चल जाएगा। तो अब चलते हैं दोस्तों, आपको जो मैं पांच टीम बना कर रखा हूँ वो आपको जल्दी जल्दी दिखा देता हूँ, जिससे आपको जीतने में फ़ायदा हो। तो ये मेरी पहली टीम है जिसको मैंने हेड टू हेड के लिए डिज़ाइन किया है। एक बात ध्यान में रखेंगे दोस्तों, वुमेंस वाले बिग बैश लीग में रन्स थोड़ा कम बनता है और विकेट्स ज़्यादा गिरते हैं। तो आप ऑलराउंडर और जो बॉलर्स होते हैं उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। बैट्समैन एक, एक आध ले लेंगे, लेकिन ऑलराउंडर जो रहेंगे वो बॉलिंग भी करेंगे और जल्दी बैटिंग भी करने आते हैं। तो ये खासियत है ऑलराउंडर के, इसलिए आपको ऑलराउंडर भरपूर मात्रा में खिलाने चाहिए अपने टीम में, जिससे आपको फ़ायदा होगा दोस्तों। और यहाँ पे बात करें दोस्तों इस मैच में की प्लेयर, तो की प्लेयर ये चारों तो रहेंगे ही रहेंगे ऑलराउंडर। एक यहाँ दोस्तों एमिस्टीरियो और आपके वेलिंगटन ये और एक प्रिस्ट, ये जो हैं दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया बेस्ट इस मैच में काबिलियत होने वाले हैं, मतलब साबित होने वाले हैं, जिनको आप कप्तान और वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं अपनी टीमों में। तो ये सारे दो दोस्तों आपको जिता सकते हैं मैच को। तो इन्हीं इन्हीं जो छः प्लेयर सात प्लेयर का नाम लिया, इन्हीं पे पूरा मैच चलेगा और यही लोग आपको पॉइंट्स देंगे। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये सभी प्लेयरों को कोशिश करिएगा कि हर टीम में रखने का, एक आध चेंजेस कर सकते हैं बट हर टीम में रखने की कोशिश करेंगे दोस्तों। अब चलते हैं इस टीम को आपको कहाँ लगा देनी है, तो हेड टू हेड की टीम में इसको लगा देनी है दोस्तों, आपको फ़ायदा मिल जाएगा। जो आपके अपोनेंट रहेंगे, जो आपसे भिड़ेंगे हेड टू हेड में, उनका भी कप्तान दोस्तों मेरी सिक्सटी परसेंट चांसेस है कि टी गर्थ भी, टी मैकगर्थ रहेंगे और वाइस कप्तान दोस्तों जॉनस, वाइस कप्तान चेंज भी हो सकते हैं, एन कैरी और डी वे भी हो सकते हैं, नहीं तो दोस्तों सेम भी हो सकते हैं, या फिर एक और ऑप्शन है प्रेस्ट, ये भी हो सकते हैं, नहीं तो सेम हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इसी टीम से जाएँ ना, आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगी हेड टू हेड में। इस टीम को आप जीएल में भी ट्राई कर सकते हैं। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ। तो ये दूसरी टीम है दोस्तों, इसको आपको एसएल में लगानी है। ये तीन और चार वाले जो लीग होते हैं वहाँ पे इस टीम को आप लगाएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग हो सकती है। हालांकि दोस्तों आप वाइस कप्तान चेंज कर सकते हैं, आर प्रिस्ट को हटा भी सकते हैं, क्योंकि पिछला मुकाबला में ये लाजवाब रन बनाए हैं। इस मुकाबले में मुझे लगता है थोड़ा फ्लॉप भी हो सकते हैं। तो आप वाइस कप्तान सेफ के लिए यहाँ पे आर घोष को बना सकते हैं, या फिर दोस्तों जॉनसन को ही, या फिर टी गर्थ में किन्हीं एक ही को बना लेंगे तो आपको और भी फ़ायदा हो सकता है। या फिर दोस्तों इनका दिन चला तो चल भी सकते हैं, तो थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। हालांकि दोस्तों यहाँ पे मैंने यहाँ पे बी वेकरना को रखा है, जो बॉलिंग करते हैं लाजवाब, लेकिन कुछ मैचों में इनको विकेट्स नहीं मिला है। इस मुकाबले में मुझे लगता है ये विकेट निकाल कर देंगे आपको, अगर आप इनको रखेंगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा दोस्तों। तो इस टीम को आपको कहाँ लगानी है, एसएल में तीन चार वाले जो लीग होते हैं वहाँ पे लगा देनी है, आपको विनिंग देखने को मिल जाएगी। अब जो तीन टीम दूंगा मैं वो ग्रैंड लीग की टीम है। तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं फिर से मैंने चार ऑलराउंडर रखे हैं, जो ऑलराउंडर एजुअल हैं उनको ही रखा है। मैंने यहाँ पे एक चेंजेस याद दोस्तों, वेलिंगटन को मैंने वाइस कप्तान बनाया है और ए स्मिथ को अपने टीम में रखा है। ए स्मिथ भी बहुत ही लाजवाब बॉलर हैं। हालांकि दोस्तों अभी एक दो मैच खेले हैं, अभी खुलेंगे ज़रूर दोस्तों, इस मैच में विकेट ज़रूर लेंगे। और एन कैरी को मैंने कप्तान बनाया, जो बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग भी करते हैं, लाजवाब अपने टीम की तरफ से ऑलराउंडर हैं, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। इसलिए मैंने इन, इस टीम को जीएल में लगाने बोला है दोस्तों। आप एक ऑप्शन आपके पास और है, ये डू प्रीज है ना, ये भी बहुत ही लाजवाब बैट्समैन और बॉलर हैं। हालांकि बॉलिंग जल्दी नहीं करते लेकिन बैटिंग ये भरपूर करते हैं। तो दोस्तों ये दो मैच खेले हैं, दोनों ही मैचों में फ्लॉप रहे, इस मैच में चलने की संभावना है, तो इनको भी ट्राई आप कर सकते हैं अपने मैच में, अपने टीम में, किन्हीं ग्रैंड लीग के टीम में। एसएल में ट्राई ना करें, सिर्फ ग्रैंड लीग में। तो इस टीम को आपको जीएल में लगा देनी है। अब चलते हैं दोस्तों चौथी टीम की तरफ। ये भी टीम दोस्तों आपको जीएल में लगानी है, जीएल स्पेशल टीम है, जहाँ पे मैंने बॉलर्स चार रखे हैं, कप्तान मैंने टी वेक को बनाया है, जो दोस्तों टीवी हैं ये दोस्तों लाजवाब बॉलर है, लेकिन दो मैचों में इनको विकेट्स ज़्यादा नहीं मिले, ज़्यादा पॉइंट भी नहीं दिए हैं। इस मुकाबले में आपको दो या दो तीन या विकेट निकाल कर देंगे, तो आपको इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। और वाइस कप्तान दोस्तों मैंने एस क्वालिटी को बनाया है, अगर चेंज करना चाहेंगे तो ये सारे ऑप्शन हैं ही, तो इनको भी आप बना सकते हैं, या फिर थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो रिस्क लीजिए, तभी आप जीत पाइएगा दोस्तों। अब चलते हैं आखिरी टीम की तरफ। ये आखिरी टीम है जहाँ पर मैंने कप्तान स्टूडियो को बनाया है और वाइस कप्तान मैंने टी गर्थ को बनाया है। हालांकि दोस्तों थोड़ा सा रिस्क लेना चाहेंगे तो एस मोलनी को भी बना सकते हैं आप कप्तान, वो भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। ये बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग भी करेंगे। तो ध्यान रखें दोस्तों, इस टीम को आपको जीएल में लगा देनी है, आपको जीतने को मौका मिल जाएगा दोस्तों। अगर मेन प्लेयर नहीं चलेंगे तो आपको फ़ायदा हो सकता है। हालांकि दोस्तों ये यहाँ पे टीम गर्थ को मैंने रख ही लिया है, ये भी मेन ही प्लेयर है, ये हर दम चलते हर वक्त चलते हैं दोस्तों। ये ये आपके लिए रिस्की प्लेयर नहीं है, ये आपके लिए सेफ प्लेयर हैं। तो दोस्तों पूरी यहाँ पे कंप्लीट होती है पांचों टीम। पांचों टीमों को अच्छे से देखना है, अगर नहीं देख पा रहे हो तो वीडियो पॉज कर कर देखेंगे, लेकिन अच्छे से देखेंगे, कोई भी गलती नहीं करेंगे। और दोस्तों बात कर ले मैच विनर, तो दोस्तों मैच विनर यहाँ पे आपके होने वाले हैं एडिलेड स्ट्राइकर। इस मैच में एडिलेड स्ट्राइकर इस मैच को जीत सकते हैं। तो इस मैच के विनर एडिलेड स्ट्राइकर, तो एडिलेड एडिलेड स्ट्राइकर को आप फेवर करके टीम ही बना सकते हैं, आपको फ़ायदा देखने को मिल भी सकता है। तो दोस्तों ये पूरी कंप्लीट वीडियो थी इस मैच की। तो ये मैच आपके सुबह साढ़े चार बजे होगा, तो आपको जल्दी उठना पड़ेगा। अगर कोई भी यहाँ पे अपडेट होती है तो मैं अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।